Hello students, welcome to my channel. बच्चों आज हम हमारी बुक करेंगे statics for BA/BSc.2nd year 3rd sem के लिए। इसका जो पहला चैप्टर है हमने वो शुरू कर रखा है, force acting at a point. जो इससे पहला लेक्चर था उसमें हमने सिर्फ थोड़ा सा बेसिक देखा था resultant के बारे में और magnitude के बारे में। आज हम magnitude and direction of the resultant के बारे में पढ़ेंगे, जिसके बेसिस पे आपके सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे। बच्चों जो आपकी बुक स्टैटिक है वो बहुत ही लेंथी बुक है, उसमें बहुत ही ज्यादा टाइम लगेगा कवर करने के लिए। क्वेश्चंस भी बहुत कैलकुलेटिव है, बहुत ही लेंथी क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन एक पेज का, दो पेज का, मतलब थोड़ा बड़ा है, कैलकुलेटिव पार्ट है। अगर थोड़ी सी भी जगह मिस्टेक होती है तो क्वेश्चन गलत हो सकता है। बुक मुश्किल नहीं है, बुक इजी है, बुक को आप मुश्किल लेके मत करना, ठीक है। मैं आपको एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चंस करवाऊंगी बट एग्जाम्पल्स नहीं करवाऊंगी। मतलब एग्जाम्पल्स कैसे, मतलब मैं आपको सारे एक्सरसाइज के सभी क्वेश्चंस करवाऊंगी जितने भी क्वेश्चंस है। जैसे एक्सरसाइज 1.1 में 16 क्वेश्चन है तो मैं आपको 16 के 16 क्वेश्चंस करवाऊंगी। अगर आप 16 क्वेश्चंस कर रहे हैं तो आपका कम से कम दो या तीन, कम से कम भी तीन या चार लेक्चर्स में कंप्लीट होगा। तो मैं आपको एग्जाम्पल इसलिए नहीं करवाऊंगी, एग्जाम्पल की मैं आपके पास ग्रुप में फोटो, ठीक है, फोटो अपलोड कर दूंगी मैं आपकी, वहां से आपको क्वेश्चन समझ आएंगे तो आप एग्जाम्पल अपने आप कर लेंगे, ठीक है। और जो ये मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन और resultant है, इसके बेसिस पे सभी क्वेश्चंस हो गए। आप क्वेश्चंस को ज्यादा मुश्किल मत मानिएगा, इसको समझिए, क्वेश्चन डायरेक्ट वैल्यू पुट करके हो जाएंगे सॉल्व, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड निकालेंगे, डायरेक्शन, resultant के। हमारे पास ये थ्योरम है to find the magnitude and direction of the resultant of two forces acting at a point. अब देखो हमारे पास P एंड Q कोई फोर्स है भाई, हमारे पास कौन सा फोर्स है, P एंड Q कोई फोर्स है, इसका resultant हमने R लेट किया, ठीक है। P और Q के बीच का एंगल कितना, अल्फा एंगल है, ठीक है। और P और resultant के बीच का एंगल कितना, एंगल थीटा है, ठीक है। ये आप डायग्राम भी देखिए आप लोग, देखो ये क्या है हमारे पास, P है हमारा कोई भी, ठीक है, ये हमारे पास Q है हमारा, ठीक है। P और जो Q है, Q के बीच का एंगल कितना, अल्फा है, और ये resultant है R। Resultant का मतलब मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको बताया था कि दो जो काम ये दोनों मिलके करते हैं वो अकेला ये resultant कर लेता है, ठीक है। फिर resultant और जो ये P है इसके बीच का एंगल कितना है भाई, एंगल है थीटा, ठीक है। हमने इसका क्या बना दिया, एक पैरेललोग्राम हमने इसका ड्रॉ कर दिया, ठीक है। तो ये Q is equals to Q हो जाएगा, P is equals to P हो जाएगा, मतलब पैरेललोग्राम की जो आमने सामने की साइड होती है वो इक्वल होती है, आपको भी पता है। यहाँ से हमने एक परपेंडिकुलर डाला, ये एक लाइन ड्रॉ की और ये भी ड्रॉ कर दिया, ठीक है। यहाँ पे ये एंगल कितना है, अल्फा, तो ये भी अल्फा होगा। बिकॉज ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स की वजह से ये दोनों क्या हो जाएंगे, अल्फा अल्फा हो जाएंगे। हमने क्यों कंसीडर किया, क्योंकि हमें कुछ प्रूफ करना है, हमें हमारा resultant निकालना है, हमें हमारा एक फॉर्मूला निकालना है जिसके बेसिस पे हम हमारे क्वेश्चंस को सोल्व कर सकते हैं।
ठीक है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, अल्फा आ जाएगा बिकॉज ऑफ कॉरस्पॉन्डिंग एंगल्स। ठीक है, बेस के साथ क्या बनेगा, क्यू कॉस अल्फा, और जो परपेंडिकुलर के साथ क्या बनेगा, क्यू साइन अल्फा। मतलब हमने इसको रिजोल्व कर दिया। ठीक है, कंपोनेंट्स में रिजोल्व कर दिया। ये क्या बना, क्यू कॉस अल्फा, और ये बना क्यू साइन अल्फा। इतनी बात क्लियर हो गई। अब देखो राइट एंगल ट्रायंगल में देखो ओ सी डी, ओ ये रहा भाई, सी ये रहा भाई, डी ये रहा। ठीक है, हमने इसमें कौन सा रूल लगा दिया, पाइथागोरस थ्योरम हमने इसमें अप्लाई कर दी। ठीक है, पाइथागोरस थ्योरम आपको पता ही है, हमने इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाई। ओ सी लिया हमने, ओ सी का square is equals to O D का स्क्वायर, ओ डी का स्क्वायर प्लस में सी डी का स्क्वायर। ठीक है, उसके बाद में हमने क्या किया, देखो बच्चों ओ सी की वैल्यू देखो आप, ओ सी कितना है, आर, ओ सी का होगा आर का स्क्वायर हो जाएगा इक्वल्स टू ओ डी कितना है, ओ डी हो जाएगा पी और क्यू साइन कॉस अल्फा, इन दोनों को ऐड करेंगे तब हमें ओ डी मिलेगा। तो P plus Q cos alpha का स्क्वायर हो जाएगा प्लस में सी डी, सी डी देखिए सी डी क्या है, क्यू साइन अल्फा का स्क्वायर। अब यहाँ पे देखिए R square as it is, इसमें ए प्लस बी का फॉर्मूला लगाएँगे, P square plus Q square cos square alpha plus two A B, तो two P Q cos alpha plus Q square sine square alpha. अब आप यहाँ से देखिए आप लोग, इसमें क्यू स्क्वायर कॉमन लेंगे, क्यू स्क्वायर कॉमन लेंगे, और यहाँ पे कॉस स्क्वायर अल्फा और साइन स्क्वायर अल्फा क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो आर स्क्वायर कितना आ जाएगा, P square as it is plus में two P Q cos alpha as it is is equals to कितना आ जाएगा क्यू स्क्वायर, इन दोनों को ऐड करेंगे sine square plus cos square, तो कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा हमारे पास। तो R square is equals to P square plus two P Q cos alpha plus में क्यू स्क्वायर। यही हमारा resultant होता है, resultant का स्क्वायर। resultant निकालेंगे तो स्क्वायर अंडर साइड इस साइड आएगा P square plus two P Q cos alpha plus Q. ये हमारा क्या आ जाएगा, हमारा resultant आ जाएगा, जिसके बेसिस पे हम हमारे सारे क्वेश्चंस करेंगे। अब magnitude निकालने के लिए क्या होता है, टेन थीटा होता है, पी बाय बी हो जाएगा, जिससे हमें हमारी डायरेक्शन मिलेगी। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए टेन थीटा कितना हो जाएगा, पी बाय बी हो जाएगा। अब हमारे पास हमारा पी क्या है, क्यू साइन अल्फा अपॉन में कितना हो जाएगा, पी हमारा क्या हो जाएगा, क्यू साइन अल्फा। देखो पी ये जो परपेंडिकुलर है हमारा पी वो कितना है, क्यू साइन अल्फा है। ठीक है, हमें हमारी डायरेक्शन टेन थीटा से ही मिलती है। टेन थीटा क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर क्या है अपना, क्यू साइन अल्फा है। बेस कितना, ये बेस है P plus Q cos alpha, P plus Q cos alpha तो ये हमारा magnitude निकालने का फॉर्मूला बन गया, ये हमारा resultant निकालने का फॉर्मूला बन गया। इतनी बात क्लियर हो गई होगी, ठीक है। सिर्फ इतना ही था इसमें समझने का। आगे देखिए आप लोग, इसमें देखो अब कुछ कंडीशंस है। कंडीशंस कैसे हमने हमारा सोल्व किया क्वेश्चन। जैसे इसमें देखो फर्स्ट कंडीशन क्या दे रखी है, if phi be the angle which the resultant makes with OB. इसने बोला फाई एक ऐसा एंगल है जो हम ओबी के साथ बनाते हैं, ठीक है, ठीक है। Phi be the angle which the resultant makes with OB, जो ओबी के साथ बनाते हैं। यहाँ से आपको ओबी दिख रहा है भाई, देखो ये दिख रहा है ओबी, ओबी के साथ इसने बोला अगर ओबी एक ऐसा एंगल है, थीटा की जगह देखो एक बात ये ध्यान से सुनना आप लोग, ये जैसे डायग्राम हमने बनाया था क्वेश्चन में एज इट इज वैसा ही डायग्राम है। इसमें यहाँ पे थीटा है, इसमें यहाँ पे क्या है थीटा, और इसमें यहाँ पे क्या है फाई है। इसने बोला अगर फाई एक ऐसा एंगल है जो हम किसके साथ, resultant के साथ बनाते हैं, ओबी के साथ, ओबी के साथ बनाते हैं अगर हम, मतलब ये थीटा यहाँ की जगह अगर हम यहाँ बनाते हैं, मतलब थीटा की जगह उससे फाई बोला, इसकी जगह अगर हम यहाँ बनाते हैं तो क्या हो जाएगा, पी की साइड क्यू आ जाएगा, क्यू की साइड पी आ जाएगा, ठीक है। हम क्या करेंगे, पी की जगह क्यू और क्यू की जगह पी कर देंगे। थीटा की जगह अगर ये थीटा इसने यहाँ रख दिया, इसने थीटा की जगह फाइव बोला है, अगर हम फाइव को ऐसे कर रहे हैं, इस साइड लेके आ रहे हैं, तो क्या आ जाएगा, पी की जगह क्यू और क्यू की जगह पी आ जाएगा। ये हमारे क्वेश्चंस में यूज हो सकते हैं, होंगे क्वेश्चंस में यूज। तो टेन फाइव क्या होगा, पी साइन अल्फा और क्यू प्लस में पी कॉस अल्फा। बच्चों यहाँ से देखिए आप लोग, यहाँ पे क्यू था ना, क्यू की जगह पी कर दिया, पी की जगह क्यू, क्यू की जगह पी कर दिया, बिल्कुल इजी है, ठीक है। हमने सिर्फ साइड चेंज किया है, जहाँ पे क्या था फाइव था उसकी जगह हमने क्या पुट कर दिया, जहाँ पे अल्फा था उसकी जगह हमने फाइव पुट कर रखा है, बस एज इट इज। आप क्वेश्चंस करोगे तो क्वेश्चंस के साथ आपको समझ में आ जाएगा। ये बाकी के भी है, अगर आप बोल अभी मैं इसको करवाऊं, इसको हम क्या करेंगे क्वेश्चंस करते हैं साथ साथ, अगर क्वेश्चंस के बीच में ये फॉर्मूले यूज हो रहे हैं ना तो मैं आपको साथ के साथ करवाती हूँ वहां से, तो आपको इजी पड़ेगा उससे, ठीक है। तो बच्चों अब हम हमारी एक्सरसाइज शुरू करने जा रहे हैं, एक्सरसाइज 1.1। देखो भाई, force acting at a point हमारे चैप्टर का नाम है, BA/BSc.2nd year 3rd sem के लिए बुक हमारी statics है। एक्सरसाइज 1.1 हम करेंगे, ए टू जेड सारे क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। वो जितनी भी कंडीशंस है क्वेश्चन में जहां पे भी लगेगी मैं डायरेक्ट आपको फॉर्मूला वहां पे बता दूंगी, आप वहां से करना, क्योंकि अभी फिलहाल आप वहां करोगे, वहां पे ऐसे सपोज करके चलोगे तो आप क्वेश्चंस कीजिए, साथ साथ हो जाएगा, बहुत ईजी रहेगा, ठीक है। देखो एक्सरसाइज का आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखो, सुनो ध्यान से। Two forces of magnitude R N and six N. Two forces है magnitude आर एन के और सिक्स एन के, एक को हमने पी लेट किया, एक को हमने लेट किया Q. Act at a point, एक पॉइंट पे एक्ट कर रहे हैं, and the angle between them is 60, उनके बीच का एंगल कितना है 60। जैसे ये है, ये हो गया पी, पी नहीं है क्यू, ये ले लिया हमने पी। इनके एंगल बीच का कितना एंगल ले रहे हैं, 60 ले रहे हैं। Find the magnitude and direction of their resultant. ये इनके बीच का resultant जा रहा है, तो इसने बोला magnitude बतानी है और डायरेक्शन बतानी है resultant के। हमारे पास फॉर्मूला है magnitude एंड डायरेक्शन का, हम डायरेक्ट पुट करेंगे उसको, ठीक है। यहाँ पे देखिए P R N, Q six N और अल्फा दे रखा है 60। एंगल हमने अल्फा ले रखा था, ठीक है, समझने के लिए भी, तो अल्फा is equals to 60। तो आर क्या होगा, P square plus Q square plus two P Q cos alpha. ये हमने अभी निकाला था, ठीक है, जो हमने सोल्व किया था, जिसमें हमने resultant निकाला था। देखिए आप लोग, ये रहा हमारे पास, हमने ये भी सोल्व करके निकाला था, R is equals to P square plus Q square plus two P Q cos alpha. इसमें डायरेक्ट वैल्यू पुट करोगे आप, पी की वैल्यू एट स्क्वायर, क्यू की वैल्यू सिक्स स्क्वायर प्लस में two multiply by eight multiply by six और कॉस अल्फा की जगह सिक्सटी पुट करोगे। कॉस सिक्सटी कितना होता है, वन बाय टू होता है, ठीक है। इसको आप सोल्व करोगे, एट का स्क्वायर सिक्स का स्क्वायर, इसको इससे काटोगे, इन दो, तीनों को ऐड करोगे, वन फोर्टी एट आएगा। सोल्व करोगे तो two under root thirty seven N newton लेकर चल सकते हैं हम इसको। हमारे पास हमारा क्या आ गया, resultant आ गया, ठीक है। अब हमें निकालनी है डायरेक्शन। डायरेक्शन के लिए हमारे पास फॉर्मूला क्या था, क्यू साइन अल्फा अपॉन में P plus Q cos alpha, जो हमने भी निकाला था। देखो बच्चों, ये भी हमने भी निकाला था, क्यू साइन अल्फा अपॉन में P plus Q cos alpha. इसमें एज इट इज हमने वैल्यू पुट की, क्यू की वैल्यू पुट की आपने सिक्स, साइन सिक्सटी प्लस में eight plus six cos sixty, sine sixty under root three by two, six multiply by one by two आ जाएगा यहाँ पे। इसको सोल्व कीजिए, टू थ्री जा सिक्स आ जाएगा, टू फोर जा एट आ जाएगा, three under root three, six और फोर करेंगे तो हमारे पास देखो ये एट नहीं कटेगा, ये कटेगा, टू थ्री जा सिक्स, एट और थ्री हमारे पास इलेवन आ जाएगा। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा क्वेश्चन फर्स्ट का। बिल्कुल इजी था ना, सिर्फ हमें क्या जो इसकी स्टेटमेंट दे रखी है सिर्फ वो समझ में आनी चाहिए, बाकी क्वेश्चंस इजी है, ठीक है। जैसे सॉलिड ज्योमेट्री थी ना वैसी लगती है मेरे को तो ये, बिल्कुल मतलब एज इट इज वैसी ही है सॉलिड ज्योमेट्री थी जैसे, उसमें लेंथी क्वेश्चन है, इसमें भी ऐसे लेंथी क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, when two equal forces are inclined at an angle to alpha, ठीक है, टू फोर्सेज इंक्लाइंड कर रहे हैं कौन से एंगल पे, टू अल्फा पे, their resultant is twice as great as when they are inclined at angle to alpha. उसने बोला जो उसका resultant होगा ना वो ट्वाइस होगा, as great as when they are inclined at angle to beta. Prove हमें ये करना है भाई, ठीक है। तो देखो क्वेश्चन, सबसे पहली बात क्या है, उसमें क्या निकालना है हमें, हमें पता चल गया गिवन दे रखा है P is equals to Q हमें गिवन दे रखा है इसमें, ठीक है। P is equals to Q क्यों किया, बिकॉज टू इक्वल फोर्सेस। सबसे पहले हमें स्टेटमेंट अंडरस्टैंड करनी आनी चाहिए। When two force is equal, P is equals to Q कर लो, Q is equals to P कर लो, कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। हमने क्या किया, P is equals to Q कर लिया बिकॉज टू इक्वल फोर्सेज है। एंगल हमें गिवन है टू अल्फा।